साउथ के राज्यों पर समीर जी इस बार सभी की निगाहें हैं। आपको क्या लगता है कितना बढ़ सकता है भारतीय जनता पार्टी का ग्राफ साउथ में?
देखिए, मुझे लग रहा है साउथ के राज्यों में भारतीय जनता पार्टी के जितनी नजरें है उतनी कांग्रेस के ऊपर भी नजर है कि कांग्रेस का वैसा प्रदर्शन कर पाएगी जो 2019 में किया था। कांग्रेस का बहुत बेहतर प्रदर्शन साउथ के राज्यों में रहा था। भारतीय जनता पार्टी के लिए तीन राज्य बहुत ज्यादा महत्व के हैं इस समय। आंध्र प्रदेश में तो वो गठबंधन में तेलुगु देशम पार्टी के साथ चुनाव लड़ी तो तेलुगु देशम का सहारा है, लेकिन केरल के अंदर जहां भारतीय जनता पार्टी ने एक गठबंधन बनाया है वहां के छोटे दलों को लेकर, केरल में भारतीय जनता पार्टी उम्मीद कर रही है कि इस बार वहां उसका बेहतर प्रदर्शन होगा, कम से कम दो सीटें जीतने की कोशिश भारतीय जनता पार्टी कर रही है। तमिलनाडु में भारतीय जनता पार्टी को लग रहा है कि इस बार अन्नामलाई ने जिस तरीके से वहां पे लगातार चुनाव प्रचार अभियान किया भारतीय जनता पार्टी का, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी का तमिलनाडु में बहुत ज्यादा फोकस रहा है, केरल प्रधानमंत्री मोदी गए, तो दक्षिण में भारतीय जनता पार्टी को लग रहा है कि इस बार खाता खुलेगा। और खासतौर से तमिलनाडु में तो ज्यादा उम्मीद है कि इस बार द्रविड़ पॉलिटिक्स के अंदर एक राष्ट्रीय पार्टी जो अभी तक तमिलनाडु की राजनीति स्थानीय क्षेत्रीय दो दलों एआईडीएमके और डीएमके के बीच बढ़ती रही थी, पहली बार होगा जब भारतीय जनता पार्टी एक राष्ट्रीय पार्टी ने वहां पर दस्तक दी है और मुझे लग रहा है इस बार भारतीय जनता पार्टी का वहां पर खाता खुलेगा। अगर तमिलनाडु में भारतीय जनता पार्टी अच्छा प्रदर्शन करती है, इसमें कोई दो राय नहीं कि भारतीय जनता पार्टी का वोट बैंक दुगने से ज्यादा होगा। अगर वहां खाता खुलता है और बेहतर प्रदर्शन करती है तो मोदी के साथ साथ मुझे लगता है अन्नामलाई को भी इस बात का क्रेडिट जाएगा कि जिस तरीके से उन्होंने वहां पर भारतीय जनता पार्टी के लिए जमीनी स्तर पर काम किया। यही कमी केरल में भारतीय जनता पार्टी को कमी है कि वहां पर उनके पास राज्य में कोई अन्नामलाई जैसा नेता नहीं रहा जिसने लगातार पांच साल इतना काम किया हो। केरल में भारतीय जनता पार्टी को उम्मीद है, लेकिन मुझे लग रहा है केरल में कांग्रेस भी बेहतर प्रदर्शन करेगी।
सर, जितनी भी संभावनाएं हैं बहुत जल्दी उन संभावनाओं पर से पर्दा हट जाएगा और नतीजे आने शुरू हो जाएंगे। सौरभ, जो क्लीन स्वीप वाले राज्य हैं, चाहे हम दिल्ली की बात करें, हम हरियाणा की बात करें, हम राजस्थान की बात करें, मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़ में क्या होने जा रहा है, बहुत ज्यादा एक्साइटमेंट बढ़ता जा रहा है। मैं तो लगातार घड़ी देख रही हूँ कि समय कट क्यों नहीं रहा है, ये बढ़ क्यों नहीं रहा है, <laughs> कब आठ बजे और नतीजे आने शुरू हो जाए।
या बिल्कुल, वैसे तो हर स्टेट आज इंपॉर्टेंट है, लेकिन हमारे मेहमान से ही जानना चाहूंगा आपके लिए की स्टेट्स कौन सी, आपकी निगाह राहुल जी सबसे ज्यादा कौन से राज्यों पर है?
दो तरह से इसको देखा जा सकता है कि बीजेपी के लिए की स्टेट्स कौन सी हैं और कांग्रेस के लिए या विपक्ष के लिए, मैं कांग्रेस तो उस तरह से नहीं बोलूंगा, विपक्ष के लिए की स्टेट्स कौन सी हैं। अगर मैं बीजेपी के लिहाज से देखूं तो जहां पे फायदा होगा वो है वेस्ट बंगाल जैसी स्टेट, उड़ीसा जैसी स्टेट, तेलंगाना जैसी स्टेट। यहाँ पर फायदा होने की संभावनाएं बहुत ज़्यादा है कि बीजेपी को अगर कहीं नुकसान हुआ तो इन राज्यों से जो है उसको फायदा होगा। अगर पश्चिम बंगाल में उसकी सीटें बढ़ती हैं या उड़ीसा में वो, देखिए उड़ीसा बड़ा इंपॉर्टेंट राज्य इसलिए भी है कि बीजेडी का लगातार वहाँ पे सत्ता में रही है और उसको कोई चैलेंज नहीं कर पाया और पिछली बार आठ सीटें जो है बीजेपी को मिली थी, इस बार कितनी इक्कीस में से वो बढ़ा सकती है, ये बहुत बड़ा चैलेंज होगा।
दूसरी तरफ तेलंगाना में नंबर वन पार्टी कौन होगी, कांग्रेस होगी या बीजेपी होगी? क्योंकि बीआरएस का ग्राफ जिस तरह से गिर रहा है उसका वोट शेयर किसको जाएगा या उसके जो वोटर्स हैं वो किसको वोट करेंगे, ये बड़ा इंपॉर्टेंट होगा। अगर विपक्ष के हिसाब से मैं देखूं तो मेरे को लगता है कर्नाटक जो है एक बड़ा राज्य होगा जहां पर उसे लगता है कि वो बेहतर इस बार प्रदर्शन करेंगे। हरियाणा एक ऐसा राज्य है जहां पे लगता है कि बेहतर प्रदर्शन होगा। तेलंगाना एक ऐसा राज्य है जहां बेहतर प्रदर्शन की बात है। तो ये सारे ऐसे राज्य हैं जो इंपॉर्टेंट होंगे अपनी तरफ से।
महाराष्ट्र।
महाराष्ट्र, महाराष्ट्र में भी देखिए, महाराष्ट्र में उस तरह से अगर मैं ये कहूँ उद्धव ठाकरे का जो गुट है, जो वो उसकी जो साख है वो पता चलेगी। आखिर देखिए, चाहे चुनाव आयोग ने ये तय कर दिया हो कि शिवसेना किसको का सिंबल किसको जाएगा, चाहे उसने एनसीपी के सिंबल को तय कर दिया हो, लेकिन जनता क्या तय तय करेगी? क्या उद्धव ठाकरे को बेहतर वोट मिलेंगे? क्या उद्धव ठाकरे ये सिद्ध कर पाएंगे कि असली जो हकदार हैं शिवसेना के वो हैं? तो ये सारी चीज़ें वहाँ पे तय होंगी। और ये माना भी जा रहा है कि महाराष्ट्र में जो है उद्धव ठाकरे को अच्छा खासा वोट मिलेगा।